हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel NK maths पे। आज की वीडियो में मैं SSC MTS का जो पेपर 2021 में लिया गया था, डेट आप देख सकते हैं 5 अक्टूबर 2021 है डेट, ठीक है, 5 अक्टूबर 2021 1st shift. इससे पहले मैंने 5 अक्टूबर के तीनों शिफ्ट का और 6 अक्टूबर के एक शिफ्ट का, 1st shift का मैथ का सॉल्यूशन किया है। और आज की वीडियो में मैं SSC MTS में जो reasoning के क्वेश्चन पूछे गए थे, reasoning, ठीक है, इसमें reasoning के मैं क्वेश्चन को सॉल्व करने वाला हूं। तो reasoning के आपके टोटल 25 क्वेश्चन आए थे, तो 25 के 25 क्वेश्चन इस वीडियो में मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है। डेट आप देख सकते हैं, SSC MTS का पेपर है 5 अक्टूबर 2021 का 1st shift. ये reasoning इसलिए मैं सॉल्व कर रहा हूं कि जिन लोगों का जीडी का पेपर है या फिर रेलवे ग्रुप डी की जो तैयारी कर रहे हैं वो ये समझ पाए कि लेटेस्ट जो टीसीएस है उसका क्या पैटर्न चल रहा है, reasoning किस तरह के आ रहे हैं, ठीक है, और जिस तरह के reasoning आ रहे हैं इनको आप कैसे हल कर सकते हैं कम से कम समय में, ठीक है। तो पूरी वीडियो देखिए, वीडियो में क्वेश्चन बाइलिंगुअल मिलेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखे हुए मिलेंगे, और मैं कोशिश करूंगा कि बेहतर से बेहतर तरीका आपको बता पाऊं जिससे कि आप समझ पाएं और हर एक क्वेश्चन को एग्जाम में जा करके आप नियत समय पे सॉल्व कर पाएं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो जरूर से कमेंट करें और लाइक करें। और मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक दिन में दो शिफ्ट बन पाए। काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आया है कि एक दिन में दो शिफ्ट करो, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ। अब मेन बात है कि पूरी जो डेटा को एनालाइज करना, एक जगह करना, हिंदी वाला कटिंग करना, इंग्लिश वाला करना, सबको टाइप कर रहे हैं, सब अभी अकेले का काम है, इसलिए टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। इसके अलावा और भी काम रहते हैं तो टाइम लगता है, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि एक दिन में दो शिफ्ट हो जाए, ठीक है। चलिए मैं पहले क्वेश्चन से शुरुआत करता हूँ। reasoning का क्लास है, पहले ही बता देता हूँ, SSC MTS का लेटेस्ट पेपर है जो पहले दिन का है। और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि मैथ की इसके बाद की जो वीडियो आएगी वो एमटीएस की hardest shift होगी। एमटीएस में जो सबसे हार्ड शिफ्ट था 12 अक्टूबर का सेकेंड शिफ्ट, उसका मैथ का सॉल्यूशन आएगा इसके बाद वाली वीडियो में, ठीक है। तो आप बने रहिए हमारे चैनल पे, और चैनल पे नए हैं तो NK maths Nandu Kumar YouTube channel को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा Instagram, यूट्यूब और Telegram, सब पे यही नाम है, आप इस नाम को सर्च करके और ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मैं बढ़ता हूं आगे और पहले क्वेश्चन से शुरुआत करता हूं। देखिए दोस्त, पहला क्वेश्चन अपने पास ये है, अल्फाबेट का क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया गया है कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो अक्षर समूह की निम्न श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा, यानी कि इसमें यहाँ पर क्या आएगा। अब देखो, इसको डायरेक्ट आप एबीसीडी से कर सकते हो, अल्फाबेट्स में वी कितने नंबर पे आता है, या फिर नंबर लिख लो, सबसे आसान रहेगा। अगर आपको नंबर से याद है कि कौन सा अल्फाबेट कितने नंबर पे आता है तो सबसे बेहतर है इसको करने के लिए, जब नंबर लिख लेते हैं तो कंफ्यूजन कम हो जाता है, ठीक है। तो मैं नंबर ही लिख देता हूं। देखो वी कितने नंबर पर आता है, तो आप बोलेंगे वी आता है टी यू वी बाईस नंबर पे, फिर एस आता है एस टी, ये उन्नीस नंबर पे आता है, और पी आता है कितने पर, सोलह पे, ठीक है। और फिर एन की बात कर लेते हैं तो एन आता है चौदह पे और के आता है जे के ग्यारह पे और एच आता है आठ पे। फिर इसको एफ सी जेड को मैं लिख देता हूँ, ई एफ एफ छह पर आता है और सी आता है तीन पे और जेड कितने पर आता है छब्बीस पे। और अगला हमें बताना है। अब बस इस नंबर पैटर्न को आप देख लो कि नंबर पैटर्न कैसे बनाया। देखो बाईस से उन्नीस हो गया, तीन कम हो गया, यहाँ भी तीन कम हुआ और फिर जब अगले में गया तो यहाँ पर दो कम हुआ है, देख रहे हो सोलह से चौदह हो गया, दो कम हो गया। फिर यहाँ भी देखो तीन कम हो रहा है, ये भी तीन कम हुआ और यहाँ पर दो ही कम हुआ। वैसे ये तीन कम हो रहा है, ये तीन कम हो रहा है, तो अगले में हमें अब क्या करना होगा, दो कम करना होगा। छब्बीस से दो कम करेंगे तो कितना बनेगा चौबीस, फिर तीन कम करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास इक्कीस, और फिर तीन कम करेंगे तो यहाँ पर आएगा अट्ठारह। तो ये अपना पैटर्न बनेगा। चौबीस नंबर पे क्या आता है दोस्तों, एक्स आता है, और इक्कीस पर क्या आता है टी यू, यू आता है, और अट्ठारह पर क्या आता है अपना एक्स और यू इसी में मिल रहा है ना, तो अट्ठारह पर जाने की जरूरत नहीं है, ऐसे अट्ठारह पर आर आता है, तो एक्स यू आर अपना सही उत्तर है, यानी कि पहला ऑप्शन। तो आप देख रहे हैं कि अगर ऐसे आप पकड़ पाए तब तो ठीक है, ऐसे पकड़ने में दिक्कत है तब क्या करेंगे आप नंबर्स लिख लेंगे और फिर ट्राई करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ता हूं, अगले सवाल पर आता हूं। दूसरे क्वेश्चन में आपको बताना है कि ये दो ये जो फिगर दिया गया है आपको ये वाला, ये इनमें से किसमें है। देखो सबसे पहले आपको क्या दिखाना है, दिमाग लगाना है यहाँ पर। देखो सवाल तो पहले समझ लो कि ये जो चित्र है ये वाला, ये इसमें से इसमें से इन चारों चित्रों में से किस ऑप्शन में, किस वाले चित्र में ये शामिल है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखो एक लाइन तो ऐसे सीधे गया है इसमें ऐसे, यानी कि 45 डिग्री पे तिरछे, और फिर उधर से भी ये तिरछा आया हुआ है ऐसे। तो हमें ये आकृति पहले ढूंढनी है किसमें मिल रहा है। पहले देखो यहां से शुरू करते हैं, पहले वाले में ऐसा तिरछा तो गया लेकिन तिरछा नहीं आया है, इसमें सीधे आ गया है, तो ये तो नहीं हो सकता। दूसरे में देखो ऐसी तिरछा दो लाइनें गई हैं लेकिन आने में कोई भी तिरछा नहीं आया, दोनों सीधा आ गया, लेकिन हमें कैसा लाना था, ऐसे ले जाके और तिरछा लाना था। अब इसमें देखो तीसरे वाले में ऐसे गया है और तिरछा आया भी है, यहाँ पर देख रहे हो ऐसे जा करके और यहाँ से तिरछा आया भी है, तो तीसरा वाला अपना सही है। इसमें भी देखो गया है लेकिन आया नहीं है तिरछा, इसमें सीधे आ गया है, तो ये भी नहीं होगा, तो तीसरा वाला अपना सही आंसर है। अगला सवाल देखिए, इसमें आपको बताना है कि अगले में क्या आएगा, ठीक है। यानी कि ये आपको क्वेश्चन वाला चित्र है और ये सारे ऑप्शन है, ये पहला ऑप्शन है, ये दूसरा है, तीसरा और ये चौथा है। अब इसमें आपको ये बोला गया है कि देखो पहले इस टाइप का बना है चित्र, फिर ऐसा बन रहा है, फिर ऐसा, तो अगले वाले में कौन सा पैटर्न, इसी पैटर्न पे बनाए तो आगे वाले में कौन सा चित्र आएगा। अब ध्यान से जरा आप देखिए, इसमें ये वाला छोटा है, ठीक है, और जो व्हाइट वाला पार्ट है वो उससे थोड़ा बड़ा है, और सबसे बड़ा कौन सा है, ब्लैक वाला। ब्लैक वाला जो है ये रेक्टेंगुलर है, आयताकार है, और जो व्हाइट वाला है वो स्क्वायर शेप में है, यानी कि वर्गाकार है। अगले वाले में देखो इसमें बड़ा कौन सा था, ब्लैक वाला, तो अगले वाले में ब्लैक वाला कैसा हो गया, वर्गाकार हो गया है, देख रहे हो ये स्क्वायर के शेप में आ गया है, वर्ग के आकार में आ गया है। तो हम ये बोले कि इसके बाद ये वाला बड़ा है, देखो ये जो जिसमें पॉइंट पॉइंट बनाया है ये बड़ा भाग है, ये आयत के जैसा है, तो अगले में ये वर्ग जैसा होना चाहिए, तो अगले में देखो ये वर्ग जैसा हो गया, जो बड़ा है आयत जैसा वो वर्ग जैसा हो गया, स्क्वायर जैसा। अब देखो तीसरे वाले में क्या है कि तीसरे वाले में जो व्हाइट वाला पार्ट है वो है रेक्टेंगुलर शेप में यानी कि आयत के शेप में, तो अगले वाले में व्हाइट वाला ही कैसा बनना चाहिए, वर्ग बनना चाहिए। तो अगले वाले में जो व्हाइट वाला हिस्सा है सफेद वाला, वो इसमें कैसा बनेगा, वर्ग के जैसा बनेगा। इसमें देखो ये व्हाइट वाला वर्ग है नहीं है स्क्वायर, दूसरे वाले में स्क्वायर शेप में है व्हाइट वाला, इसमें नहीं है और इसमें भी नहीं है। इसमें स्क्वायर शेप में ये है और इसमें स्क्वायर शेप में ब्लैक वाला है, लेकिन हमें स्क्वायर शेप में चाहिए व्हाइट वाला, तो ये दूसरा वाला इसका सही आंसर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पर यह दिया गया है दोस्तों कि अगर इस वाले वर्ड को ऐसे लिखा गया है तो इसको इम्प्रोवाइज को क्या लिखा जाएगा। सबसे पहले ध्यान दीजिए कि यहाँ पर मैंने बोला था कि जब कुछ नहीं आए तो आप नंबर लिख लीजिए, तो यहाँ पे या तो आप नंबर लिख लें, लेकिन नंबर लिख के, अच्छा देखो इसको करने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं और लोग कैसे दिमाग लगा सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूं कि आप क्या गलती कर सकते हैं। मैंने भी पहली बार इस क्वेश्चन को देखा तो वैसे ही सोचा था, लेकिन वैसा है नहीं है। देखो जैसे यहां पर सबसे पहले आप देखेंगे कि जो लेटर्स इसमें है वही लेटर्स यहां पर भी हैं, यानी कि F L U D I T Y है, इसमें भी F L U D I T Y को ही इधर उधर करके लिखा गया है। तो आप ये सोचेंगे कि चलो देख लेते हैं भाई कि ये एफ है, ये एल है, ये यू है, ये आई है, फिर डी है, आई है और टी है और वाई है। और फिर अगले में क्या लिखा है तो आप बोलेंगे वाई लिखा है, यू लिखा है, फिर टी लिखा है, फिर एल आई और फिर से आई और एफ डी लिखा है। तो आप इसमें सोचें कि देखो इसको यहां लिख दिया, लास्ट वाले को शुरू में लिख दिया, इसको यहां लिख दिया और इस एल वाले को यहां लिख दिया, इस आई को यहां लिख दिया, इस आई को यहां लिख दिया और टी को कहां से लाया भाई, टी को लास्ट से यहां ला दिया और एफ को लास्ट में लेकर चला गया। तो ऐसे करके आप सोचें कि बन जाएगा, क्योंकि लेटर्स सारे वही हैं, जो लेटर्स इसमें है वही लेटर्स इसमें है। तो आप सोचें कि ऐसे बन जाएगा, या फिर नंबरिंग करके कि ये one two three four five six है, तो जिस तरह से पहले वाले को लिखा था वैसे इसको लिख दो। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अब देखो देखने में ऑप्शन में भी वही है, यहाँ पर जो चीज लिखा गया है, जो जो लेटर्स वही लेटर्स इसमें भी हैं, लेकिन इस पर देखो इसमें क्या था कि वाई लास्ट में था तो शुरू में वाई कर दिया। अब देखो इसमें लास्ट में ई है तो किसी भी ऑप्शन में शुरू में ई मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। बात समझ रहे हो, यानी कि ये वाला तरीका नहीं है, ऐसा लोग सोचते हैं। तो अब दूसरा उपाय क्या है इसका, देखिए दूसरा इसमें किया क्या है, मैं आपको अब सामान्य भाषा में समझाता हूं कि क्या किया है यहां पर, बात समझिएगा। अब इसमें इसने क्या किया, इसको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में रख दिया है, ठीक है। असेंडिंग डिसेंडिंग का मतलब आरोही या अवरोही क्रम में, या फिर आप समझ लो जेड की तरफ से शुरू करके लिख दिया है। जैसे आप देखेंगे, आप एक बात समझिए, ये था एफ एल यू आई और फिर डी आई और टी वाई। तो इसने देखा कि इसमें ए बी सी डी में सबसे लास्ट में क्या आता है, तो आप बोले कि सबसे लास्ट में तो इसमें से वाई आता है, तो वाई को रख दिया। अब वाई को छोड़ दो, इसमें से सबसे लास्ट में क्या आएगा, तो आप बोलेंगे इसमें से सबसे लास्ट में यू आएगा, तो यू रख दो। फिर यू को भी हटा दो, अब जो बचा उसमें से सबसे लास्ट में क्या आएगा, तो आप बोलेंगे टी आएगा, तो टी रख दो। फिर सबसे लास्ट में क्या आएगा, तो आप बोलेंगे कि इसमें से तो भाई एल आएगा तो एल को रख दो, फिर उसके बाद दोनों आई आएंगे और फिर एफ आएगा और फिर डी आएगा। बात समझ रहे हो, इस तरीके से रखा है। तो ऐसे ही अगर आप इंप्रोवाइज को रखोगे I M P R O V I S E, और ये बिल्कुल ध्यान रखो ये अगले शिफ्ट में भी ऐसा आया हुआ है। अगले शिफ्ट क्या, इसी शिफ्ट में ऐसा एक और क्वेश्चन है, मैं आपको दिखाऊंगा आगे चलकर, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट लगा है उसमें। अब देखो इसमें सबसे लास्ट में एबीसीडी में क्या आएगा, तो आप बोलेंगे वी आएगा, तो हमने वी को लिख दिया। अब बी हटा दो, जो बच गया इसमें से सबसे लास्ट में क्या आएगा, तो आप बोलेंगे एस आएगा, तो इसके बाद एस हो गया। बी एस से कौन सा शुरू हो रहा है, दूसरा ऑप्शन, तो दूसरा हो गया सही। पूरा देखने की जरूरत नहीं है, बस शुरू का दो आपने पकड़ लिया, आपको ये पता चल गया कि आपने पैटर्न सही पकड़ा है, तो शुरू का दो ही अक्षर मिला लो, खेल खत्म हो जाएगा। सेकंड वाला इसका सही आंसर है। अब इसमें देखो ये कह रहा है कि दर्जी का चित्रकारी से वही संबंध है, यानी कि दर्जी का चित्रकारी से नहीं, सॉरी, सिलाई का दर्जी से जो संबंध है वही चित्रकारी का किससे संबंध है। देखो सिलाई कौन करता है, तो आप बोलेंगे दर्जी करता है, तो चित्रकारी कौन करता है भाई? देखो कैनवास तो करेगा ही नहीं, ये तो आदमी ही नहीं है, तो चित्रकारी क्या करेगा। पेंट भी आदमी नहीं है और प्रिंटर भी आदमी नहीं है, पेंटर आदमी है। आप ऐसे ही देख सकते हैं यहाँ पर ये दर्जी आदमी है ना, सिलाई करता है जो, वैसे ही चित्रकारी करने वाला कोई आदमी ही होगा, तो कैनवास तो कपड़े को बोलते हैं, पेंट भी, पेंट तो आदमी हो ही नहीं सकता, प्रिंटर भी नहीं हो सकता है, पेंटर वो आदमी है जो पेंट करता है, चित्रकारी करता है, तो पेंटर होगा। ठीक है, ये पहला ऑप्शन है इसमें इंग्लिश वाले में। अगला सवाल देखिए, कथन निष्कर्ष वाला सिलोलिज्म है। तो यहाँ पे कह रहा है आपको कथन में क्या दिया गया है कि कुछ पेन बोतल हैं, तो ये मैंने पेन बना दिया, ठीक है, ये कुछ पेन हो गए और इसके कुछ हिस्से बोतल में है, तो मैं बी लिख देता हूँ बोतल के लिए। अब आगे कह रहा है कि सभी बोतल क्या है, मग है, तो पूरे बोतल को मैंने क्या बना दिया, मग बना दिया, ये एम लिख दिया, ठीक है। अब पहला आपको कंक्लूजन क्या दिया गया है कि सभी मग बोतल है। देखो क्या सारे मग बोतल में है, तो आप बोले कि ये मग वाला हिस्सा तो ये है, तो सारे मग बोतल में नहीं है बल्कि सारा बोतल मग में है। एक बात याद रखिएगा कि सिलोलिज्म में कई सारे चित्र बन सकते हैं। अब जरूरी नहीं है कि हम ऐसा ही फिगर बनाएं, इसको दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं, लेकिन ये याद रखना कि अगर ये सही होता है तो दूसरे तरीके से जब चित्र बनाएं तो उसमें भी वही स्टेटमेंट सही होना चाहिए। जितनी पॉसिबिलिटीज हैं, अगर हर एक तरह के चित्र में कोई स्टेटमेंट सही है तब उसको हम सही मानते हैं, और अगर किसी भी चित्र में गलत हो गया कोई स्टेटमेंट, चाहे आपने कोई सभी तरीके से चित्र बनाया उसमें स्टेटमेंट कोई गलत है तो उसको हम गलत मान लेते हैं, ठीक है। तो जैसे पहले वाले में कह रहा है कि सभी मग बोतल हैं, बताओ क्या सारा मग बोतल में आ रहा है, तो आप बोले कि नहीं भाई सारा बोतल मग में है लेकिन पूरा मग बोतल में नहीं है, ये जो बाहर बाहर वाला मग का हिस्सा है ये तो बोतल में नहीं आ रहा है, यानी कि पहला वाला तो गलत हो गया। बात समझ में आ रहा है, पहला वाला गलत हो गया। अब दूसरे की बात करते हैं तो ये कह रहा है कि कुछ मग पेन है, देखो क्या कुछ ये पेन की बात कर रहा है, पेन है ये, सॉरी पेन नहीं है पेन है, पेन जो बर्तन में आता है। तो ये कह रहा है कि कुछ मग पेन है, तो क्या मग का कुछ हिस्सा पेन में आ रहा है, तो बिल्कुल आ रहा है, यानी कि दूसरा वाला सही है। तो पहला गलत और दूसरा सही, तो दूसरा केवल सही होगा, यानी कि दूसरा वाला सही आंसर है।
अब देखो इसमें कह रहा है कि भाई वही संबंध दर्शाना है जो ये कह रहा है कि पहला का दूसरे से जो संबंध है वही दूसरे तीसरे का चौथे से क्या होगा, यानी कि इसका खलनायक का जो संबंध नायक से है वही संबंध शैतान का किससे है। तो आप बोले कि देखो यहाँ पर खलनायक का उल्टा लिखा गया है, विलेन का उल्टा है, विलेन का उल्टा अपोजिट क्या होगा, हीरो होगा। तो डेविल का अपोजिट क्या होगा, गॉड होगा, सीधी सी बात है। हिंदी में भी आप वही कहेंगे दोस्तों, खलनायक का उल्टा नायक होगा तो शैतान का उल्टा क्या होगा, क्या हुआ, अच्छा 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 एक मिनट, यहाँ पे हमने गलती कर दिया ना, गॉड नहीं होगा। यहाँ पे देखिए खलनायक का उल्टा क्या था, नायक, लेकिन ये शैतान वो वाला नहीं है जो भगवान का उल्टा हो, ये शैतान जो शैतानी करते हैं वो वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर शैतान का उल्टा क्या होगा, सदाचारी होगा, ठीक है, सदाचारी, तो इसमें हम एंजल बोलेंगे, ये बात समझ लेना। दिव्य नहीं होगा, ईश्वर नहीं होगा, और ये फरिश्ता भी नहीं है, सदाचारी भी नहीं होगा, फरिश्ता होना था ना, फरिश्ता होना चाहिए था शायद, एक बार अब देखना पड़ेगा, एक मिनट रुक जाइए जरा, मैं कंफर्म कर लेता हूँ क्या था। फरिश्ता था, फरिश्ता, फरिश्ता होने वाला है इसमें, ये गलती से हमने आंसर गलत लगा लिया था, कोई बात नहीं, आप याद रखिए यहाँ पर खलनायक जैसे नायक से संबंधित है तो शैतान किससे रिलेटेड है, फरिश्ता से। अब देखो इसमें जिस तरह से ऑप्शन दिया गया है तो ये एक तरह से बात आ गया अब याद करने वाला, कि ये बात आपको याद रहनी चाहिए कि शैतान रहेगा तो हम उसका रिलेशन फरिश्ता से दिखाएंगे, अपोजिट रिलेशन दिखाना होगा तो। अब जैसे मान लो शैतान का उल्टा इसमें से ईश्वर भी, जैसे मैंने समझ गया कि भाई ईश्वर हो जाएगा, लेकिन ईश्वर हुआ नहीं, यहाँ पर फरिश्ता है। तो इस तरह से एक दो क्वेश्चन लगते हैं कि सही लगाया है हमने, लेकिन वो गलत हो जाता है रीजनिंग में, खास करके इस तरह के क्वेश्चन में जो देखने में तो इजी है लेकिन हर एक ऑप्शन आपको सही दिखने लगेगा। तो ऐसे में आपको याद रखना चाहिए कि शैतान का जो अपोजिट होगा वो फरिश्ता होगा। अगले में देखिए इसमें ये कह रहा है कि जो रिलेशन इनमें है इस दोनों में, वही रिलेशन इनमें से किस में है। तो क्या किया है देखो, ये 144 है, इसके बाद 168 लिखा है। 144 किसका स्क्वायर है, 12 का स्क्वायर, और ये क्या किया, 12 का अगला नंबर लिखा, 13 का स्क्वायर में से एक माइनस कर दिया, 13 का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर में से एक कम कर दिया। तो वैसे ही हम देखेंगे कि ये जिसका स्क्वायर है उससे अगले का स्क्वायर करके एक घटाना है। ये 9 का स्क्वायर है तो ये तो 10 के स्क्वायर में से एक घटना था, ये हुआ नहीं। ये 13 का स्क्वायर है तो ये 14 के स्क्वायर में से एक घटना था, ये भी नहीं हुआ क्योंकि 14 का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है। ये 11 का स्क्वायर है तो ये 12 के स्क्वायर में से एक घटना था, तो यही हो जाएगा क्योंकि ये 12 का स्क्वायर 144, उसमें से एक कम करेंगे 43, ये आंसर है अपना। अगला देखिए मिरर इमेज आपको बताना है कि यदि मिरर को हम यहाँ पर रखें, कहाँ रखना है, राइट साइड में रखना है, दाईं ओर, यानी कि यहाँ पे यदि हम दर्पण को रख दें तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा बनेगा, यानी कि मिरर इमेज कैसा बनेगा। अब देखो जब हम इसको यहाँ रखेंगे तो इसमें होगा क्या, जो इधर वाला पार्ट है वो इस तरफ आके शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ये जो है ये ऐसे बन जाएगा, बात समझ रहे हो, इस तरह से शिफ्ट होगा। तो इधर शिफ्ट होने वाला देखो ये तो ऊपर है, ये भी उधर शिफ्ट हुआ है और ये शिफ्ट हुआ ही नहीं है, तो ये भी गलत है। इस दोनों में से कोई एक सही है, लेकिन आप देख रहे हैं कि इसमें यहां से लाइन ऐसे आया है तो इसमें भी यहां से लाइन ऐसे आएगा, बात समझ रहे हो। अब देखो पहले वाले में क्या गलती है, इसमें यहां से एक लाइन खींच दिया इसके केंद्र से, जबकि इसमें केंद्र से कोई लाइन ही नहीं खींचा गया है, तो ये भी गलत है, ये सही है। बात समझ रहे हो कि नहीं? पहले वाले में गलती यही किया, ऐसे बनाया तो ठीक, लेकिन इसमें क्या किया इसने कि इस केंद्र से यहां से एक लाइन खींचा है जो कि चित्र में था नहीं, चित्र में केंद्र से लाइन ही नहीं खींचा गया था, तो ये इसका सही आंसर होगा। आप देख भी सकते हैं इसके जैसा कौन सा है, चौथा है। अगले सवाल में आपको एक निश्चित कूट भाषा में इसको ये लिखा गया है, तो पूछ रहा है कि हेवनली को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए, या तो आप नंबर लिख लीजिए जैसे मैंने बोला था, तो इसमें देखो सारे में शुरू के दो दो लेटर जो है वो अलग अलग हैं, जे सी है, एफ सी है, जे जे सी है, पहले में जे जी था, ये एफ जी। शुरू के दो दो लेटर अलग हैं, तो शुरू के दो लेटर पर ही आप काम कर सकते हैं कि शुरू के दो लेटर इसमें एस और एम है, इसमें क्या लिख दिया, यू और के लिख दिया। आप बताओ एस कितने पर आता है, एस टी ये 19 पर आता है और एम आता है 13 पर, और यू कितने पर आता है, टी यू ये 21 पर आता है, और के कितने पर आता है, 11 पे। तो ये क्या किया है, दो बढ़ा दिया है, और ये क्या किया है, दो घटा दिया है। वही काम हम करेंगे। एच कितने पर आता है, 8 पर, तो दो बढ़ा के 10 हो जाएगा, और ई कितने पर आता है, 5 पर, तो दो घटा के 3 हो जाएगा। 10 पर होता है जे और 3 पर क्या होता है, सी, तो जे सी से शुरू होगा, ये आंसर होगा। अब ये बिना नंबर लिखे भी आप कर सकते थे डायरेक्ट, देखो एस को लिख दिया यू, तो आप गिन सकते थे कि एस टी यू यानी कि एक का गैप है यहाँ पर, फिर एम को के लिख दिया है तो एक कम कर दिया, जितना बढ़ाया उतना कम कर दिया अगले में, तो आप ऐसे भी देख सकते हैं। अगला सवाल देखिए, इसमें आपको ये कह रहा है किसी सर्टेन कोड लैंग्वेज में इसको लिखा जाता है 29, इसका कोड बनाया जाता है, काउंसिल का कोड बनाया जाता है 98, तो वैसे ही आपको इसका कोड बताना है कि इसका कोड क्या बनेगा। देखिए जब भी अल्फाबेट में आपको कोड न्यूमेरिकल हो यानी कि नंबर में हो, आंकिक हो, तो आपको सबका अंक लिखना चाहिए कि कौन सा अल्फाबेट किस नंबर पे आता है। जैसे ये क्या दिया गया है देखो, F E V E R I S H, इसमें सबका हम नंबर लिखते हैं। एफ कितने पर आता है, ई एफ छह पर आता है, ये पांच पर आता है, और टी यू भी बाईस पर आता है, ई आता है फिर से पांच पर, और आर आता है अट्ठारह पर, आई आता है नौ पे, और एस आता है उन्नीस पे, और एच कितने पर आता है दोस्तों, एच आठ पर आता है। ठीक है, आपको नंबर तो पूरा कंठस्थ होना चाहिए कौन कितने पर आता है। अब देखो इतने नंबर बनने के बाद ये कोड क्या बना है, ये इसने कोड बना दिया है उनतीस। तो अब दो उपाय है हमारे पास, या तो सबको जोड़ा होगा, सबको गुना करेंगे तब तो बहुत ज्यादा बनेगा, तो हमें जोड़कर ही चेक करना चाहिए। तो सबको एक बार जोड़ते हैं, देखते हैं कितना आएगा। देखो छह पांच एक ग्यारह, एक ग्यारह तिया यहां तक तो तैंतीस हो गया, बाकी आप इनको जोड़ लो तो आप पांच इसमें जोड़ोगे तो ये तेईस बनेगा, तेईस और नौ बावन, बावन सॉरी आठ पांच तेरह, तेईस और नौ बत्तीस होगा ना, बत्तीस और नौ इकतालीस और दस इक्यावन और आठ कितना होगा, इक्यावन और आठ उनसठ हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया उनसठ। तो ये नौ तीन बारह और पांच तीन आठ और एक नौ, ये बानवे बन गया। देखो जोड़कर बानवे आ रहा है, लेकिन कोड क्या बनाया है उसने, उनतीस बनाया है, यानी कि उलट दिया है, दो को पहले और नौ को बाद में लिख दिया है। जो भी जोड़ कर आया है उसको वो उल्टा कर दिया है, ठीक है, रिवर्स कर दिया है। तो हम भी वही काम करेंगे। देखो एम कितने पर आता है, तो आप बोलेंगे एम आता है तेरह पर, यू कितने पर आता है इक्कीस पर, टी कितने पर आता है बीस पर, ए आता है एक पर, फिर से टी बीस पर, और ई आता है पांच पर, और डी आता है चार पे। ठीक है, सबको जोड़ लो तो ये बीस और बीस चालीस, और ये एक और चार पांच और ये पांच मिलके दस, तो इतना तक तो पचास हो गया। और ये तेरह और इक्कीस जोड़ लो, तेरह और एक चौदह और बीस कितने हो गए, चौंतीस। तो इनको जोड़ेंगे तो ये चार आएगा और ये आठ आएगा, तो चौरासी बन रहा है ना, उल्टा कर देंगे तो कितना हो जाएगा अड़तालीस। तो अड़तालीस इसका सही आंसर होना चाहिए, ये होगा पहला वाला। देखिए वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और हमारे channel NK maths Nandu Kumar को जरूर से सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और मैंने आपको बोला था कि आप Instagram पर भी हमें फॉलो करें, बिल्कुल इसी, ये Instagram की आईडी है NK maths और अंडर स्कोर और फिर से Nandu Kumar, ठीक है। तो आप Instagram पर फॉलो करके डायरेक्ट हमें मैसेज कर सकते हैं जो भी आपको कहना हो, ठीक है। चलिए देखिए इस सवाल में क्या है, आपको दिया गया है दोस्तों कि अभय के चाचा उसके लिए कोंकण से कुछ आम भेजते हैं, वह प्रतिदिन कुछ निश्चित संख्या में आम खाता है तो साठ दिन तक आम चलता है, यानी कि वो खाने के लिए चलता है। अब ये कह रहा है कि लेकिन अभय का चचेरा भाई राजीव भी उसके साथ छुट्टियां बिताने आता है और ऐसे में छत्तीस दिनों में ही आम खत्म हो जाता है। तो ये कह रहा है कि यदि राजीव अकेले आमों को खाता तो आम कितने दिनों तक चलेंगे। अब देखिए ये तो सीधे सीधे आपका टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन बन गया ना मैथ में। ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा कभी ना कभी, M one D one H one upon W one is equal to M two D two H two upon W two. बिल्कुल इस पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि देखो अभय अकेले है, अगर अभय अकेले खाता है तो कितने दिन चलते हैं, साठ दिन। जब अभय के साथ राजीव भी खाने लगता है तो कितने दिन चलते हैं दोस्तों, छत्तीस दिन। यहाँ छह से इसको अगर काट दें तो ये छह बार में कट जाएगा और यहाँ पर बचेगा दस ए और इधर बचेगा सिक्स ए और प्लस का सिक्स आर. तो अगर मैं सिक्स ए को इधर लाऊं तो आप बोलें कि फोर ए किसके बराबर बन गया, सिक्स आर को। अब हमें बताना है कि राजीव अकेले खाए तो कितने दिन तक चलेगा। देखो अभय के लिए अकेले कितने दिन का था वो, साठ दिन के लिए, तो अभय वाले को मैं साठ बना देता हूं इसको। अगर इसको साठ बनाना है तो पंद्रह से गुना करेंगे, पंद्रह चौके साठ ए, यानी कि इसके लिए जो साठ दिन का था उसके वो राजीव के लिए कितने दिन का होगा। इधर पंद्रह से गुना हुआ, इधर भी पंद्रह से गुना कर लो तो पंद्रह छक्का नब्बे आर, यानी कि जो अभय साठ दिन में खत्म करता था वो राजीव कितने दिन में खत्म करेगा, नब्बे दिन में, तो इसका नब्बे आंसर होगा। या फिर आप यहां से रेशियो भी ले सकते थे कि अभय बटा राजीव निकाल लो कि ये कितना होगा, तीन बटा दो, और इसके बाद इसका मान आप इस समीकरण में रख लो और यहां से राजीव का मान निकाल लो। कोई बात नहीं, आप किसी भी तरह से निकालोगे निकल जाएगा। नंबर थर्टीन में आपको बोला गया है कि क्वेश्चन मार्क के जगह पे क्या आएगा, नंबर सीरीज है। देखो छह को ग्यारह लिख दिया, कितना, देखो ये जब कम कम बढ़ रहा है तो आप जोड़ जोड़ कर चेक करो, कम कम घट रहा है तो माइनस कर करके चेक करो, ज्यादा बढ़ रहा है तो मल्टीप्लाई करके चेक करो, और ज्यादा घट रहा है तो डिवाइड करके चेक करो। इसमें यही रूल होता है और कुछ बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं कहूंगा कि नंबर सीरीज में अगर आप दस से बीस सेकंड में अगर पकड़ पाए कि क्या इसमें चल रहा है, कौन सा रूल फॉलो कर रहा है ये, तब तो ठीक है। अगर दस बीस सेकंड से ज्यादा लगने लगे तो आप इसको छोड़कर आगे बढ़ जाना, यही मूल मंत्र है, समझ लेना। एग्जाम हॉल में अगर ये दस बीस सेकंड में नहीं पकड़ा जाए तो इसको छोड़िए, आगे बढ़िए और बाद में अगर समय बचे तब कीजिए। देखो छह पांच ग्यारह, पांच बढ़ गया, यहां पर कितना बढ़ गया, सात बढ़ गया, फिर यहाँ नौ बढ़ गया और यहाँ पर ग्यारह बढ़ गया, दो दो ज्यादा बढ़ रहा है ना, पहले पांच बढ़ा, फिर सात बढ़ा, फिर नौ बढ़ा, फिर ग्यारह, तो अगले बार में हम तेरह बढ़ाएंगे तो ये देखो आठ में तेरह जोड़ेंगे तो आठ तीन ग्यारह, लास्ट में एक आएगा ना, लास्ट में एक किसमें है, इसमें है, ठीक है। आगे बढ़े, देखो ये अगला सवाल कह रहा है कि एक निश्चित कूट भाषा में ग्लोविंग को ये लिख दिया, उसी भाषा में ओबीएस को क्या लिखेंगे। तो देखो यहां पर भी फिर वही आ गया ना, मैं एक बार आपको बताया था कि ऐसा क्वेश्चन आएगा। देखो जैसे सारे लेटर्स सेम हैं, जो इसमें है वही लेटर्स इसमें है और जो लेटर्स यहां पर लिखे गए हैं वही लेटर्स ऑप्शन में है। तो इसके लिए दो ही उपाय हो सकता है, या तो नंबरिंग इधर उधर किया हो, यानी कि जैसे मैंने बोला था कि ये है G L O W I N G और अगले में लिखा है G G I L N O और डब्ल्यू। तो ये हो सकता है कि देखो इसको यहीं पर रहने दिया, इसको यहां से उठाकर यहां कर दिया, फिर एल को यहां कर दिया, आई को यहां कर दिया, ओ को यहां कर दिया, डब्ल्यू को अंत में कर दिया और एन को यहां कर दिया। तो या तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं, लेकिन ऐसे चेक करेंगे तो देखो शुरू में जी है तो पॉसिबिलिटी यही है कि या तो पहला वाला शुरू में रख दिया या फिर अंतिम वाला शुरू में रखा है, लेकिन इसमें पहला वाला ओ है और अंतिम वाला एस है, तो ओ या एस से शुरू होगा, ऑप्शन ऐसा होना चाहिए था, लेकिन कोई भी ऑप्शन ओ या एस से शुरू नहीं हुआ। तो फिर दूसरा उपाय, उपाय हमारे पास ये है कि इसको एबीसीडी में आरोही या अवरोही क्रम में लिखा है, असेंडिंग या डिसेंडिंग में लिखा है, यानी कि या तो एबीसीडी को शुरू से शुरू करके लिखा है या फिर जेड की तरफ से ये गिनकर लिखा है। तो आप बताओ ये ग्लोइंग में देखो ये है G L O W I N G, इसमें एबीसीडी में सबसे पहले क्या आएगा, जो ये लेटर्स लिखे गए हैं इसमें एबीसीडी में पहले क्या आएगा, जी आएगा, तो पहले दोनों जी को लिख दिया, इस दोनों को, इनका खेल खत्म हो गया। इन सब में एबीसीडी में पहले क्या आएगा, तो आप बोलेंगे जो बचा है L O W I N, इसमें एबीसीडी में पहले आई आता है तो आई को लिख दिया, फिर आई का खेल खत्म। अब देखो एल ओ डब्ल्यू और एन, इसमें पहले क्या आएगा, तो आप बोले कि एल आएगा, तो इसके बाद एल लिख दिया, ठीक है। फिर क्या आएगा, एल को हटा दो, अब ओ डब्ल्यू और एन में पहले डब्ल्यू आएगा, फिर ओ आएगा और फिर क्या आएगा अपना डब्ल्यू, ये ऐसे लिखा है। तो इस तरीके से हम ओबीएस को भी लिख देंगे। अब आप देख रहे हैं कि हर एक ऑप्शन में शुरू के दो लेटर अलग अलग हैं, तो हम शुरू के दो ही लेटर पर काम कर लेते हैं। देखो लास्ट इसमें शुरू में क्या आएगा, पहले सबसे पहले क्या आएगा एबीसीडी में बी आएगा, सीधी सी बात है, तो आंसर बी से शुरू होगा, पहला लेटर बी होगा। अब बी को हटा दो, ओबीएस में से बी हटा देते हैं, तो जो बचा है उसमें से क्या आएगा, चलो यहां देख लो, बी को हटा दिया, जो बचा है ओ भी आई ओ और यू एस, इसमें से पहले क्या आएगा, तो आप बोलें कि आई आएगा, तो बी के बाद आई आएगा, ये आंसर सही होगा। और ऐसे भी आप देख सकते हैं कि दोनों ओ एक साथ रहना चाहिए, क्योंकि ओ का नंबर तो एबीसीडी में एक ही जगह आता है, तो दोनों ओ एक साथ रहना चाहिए। तो एक ही ऑप्शन है यहां पर जिसमें दोनों ओ एक साथ है और बी से शुरू हो रहा है, तो यही आंसर होगा। बात समझे। अगला सवाल देख लो, ये कह रहा है कि इसमें जो रिलेशन है वही रिलेशन इनमें से किसमें है, ठीक है। तो देखो ये लिखा है चार, फिर तीन और फिर क्या लिख दिया पैंतीस। आप बताओ चार और तीन को पैंतीस कैसे बना सकते हैं? सबसे पहले ना तो चार के टेबल में पैंतीस आता है, ना ही तीन के टेबल में आता है, तो इनको किसी चीज से मल्टीप्लाई तो नहीं किया है। अब इनका स्क्वायर करके आप जोड़ के चेक कर सकते हैं कि क्या इनके स्क्वायर को जोड़ने से पैंतीस आएगा। तो चार का स्क्वायर सोलह और तीन का स्क्वायर नौ, तो इनको जोड़कर पच्चीस ही बन रहा है, पैंतीस नहीं बन रहा है। बात सब आप ये भी सोच सकते हैं कि हो सकता है कि भाई इसमें दस जोड़ दिया हो, बात समझ रहे हैं, ये भी सोच सकते हैं। और क्या सोच सकते हैं, और ये सोच सकते हैं कि देखो अगर इनको जोड़े तो ये चार तीन सात हो रहा है, सात से पैंतीस कट जाएगा तो सात को पांच से गुना किया है, ये भी बात बन सकता है कि जोड़कर सात बना तो सात को पांच से गुना करके पैंतीस आ सकता है। तो हम ये भी देख सकते हैं पहले कि इनका स्क्वायर को जोड़ने के बाद दस बढ़ाने से पैंतीस आ जा रहा है, तो हम ऑप्शन में एक बार चेक कर सकते हैं कि क्या स्क्वायर को जोड़ने के बाद दस बढ़ाने से बनेगा कोई सा भी। जैसे मान लो सात का स्क्वायर उनचास और फिर बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, तो ये तो ज्यादा हो गया ना, पचानवे से बारह का स्क्वायर ही ज्यादा हो गया, इसमें भी तेरह का स्क्वायर ज्यादा हो गया, यहाँ अठारह का स्क्वायर ज्यादा हो गया, यहाँ नौ का स्क्वायर ज्यादा हो गया, तो ये वाला तरीका तो नहीं चला क्योंकि दोनों का स्क्वायर जोड़ने के बाद दस बढ़ाना था ना। अब जो पहला था यहाँ पर देखो इसको, इसमें क्या करना था, दोनों को जोड़कर पांच से गुना करना था। तो पहले वाले ऑप्शन में देखो दोनों को जोड़ें तो बारह और सात उन्नीस आएगा, उन्नीस को पांच से गुना करें तो उन्नीस पच्चीस पिचानवे आ जा रहा है, यानी कि पहला वाला ऑप्शन ये अपना सही उत्तर है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर आपको क्या बोला गया है दोस्तों, स्कूल की सुबह की प्रार्थना में चंचल सामने से आठवें स्थान पर थी जबकि प्रिंस उसी पंक्ति में पीछे से ग्यारहवें स्थान पर था। यदि वे अपना स्थान बदल लेते हैं तो चंचल सामने से बाईसवें स्थान पर पहुंच जाती है, तो पंक्ति में विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है। देखो जब भी ऐसा सवाल दिखे ना कि जब दो लोग स्थान बदलते हैं तो किसी एक का उठाओ जिसको दोनों साइड से ज्ञात हो आपको। तो देखो चंचल का जैसे आपको सामने से दे दिया कि चंचल सामने से बाईसवें पर है, तो आप बोले कि चंचल किसके जगह पर अब आया है। देखो पहले चंचल शुरू से कितने पर था, आठवें पर था, और प्रिंस पीछे से कितने पर था, प्रिंस ग्यारहवें पर था, ठीक है। लेकिन अब चंचल यहां आ जाएगा और प्रिंस यहां पर आ जाएगा। तो देखो जैसे चंचल यहां पर आएगा तो अब कह रहा है कि चंचल सामने से कितने पर है भाई, बाईसवें पर है। तो देखो टोटल संख्या निकालने के लिए आपने क्या होता है कि एक ही आदमी का दोनों साइड से पता होना चाहिए कि क्या स्थान है। जैसे मान लो ए है, इसका बाएं से स्थान एम है और दाएं से स्थान एन है, तो हम टोटल संख्या बोलते हैं कि m plus n minus one होता है, यही होता है। तो इसीलिए मैंने बोला कि उसको पकड़ो जिसका दोनों साइड से पता हो। तो देखो यहां पर चंचल का हमें दोनों साइड से पता है कि चंचल राइट साइड से तो 11 पर है लेकिन लेफ्ट साइड से 22 पर है, तो हम टोटल नंबर यहां से बता सकते हैं कि 11 प्लस 22 और माइनस का एक, तो ये 11 और 22 33 में से एक जाएगा तो 32 आएगा, यानी कि जो तीसरा ऑप्शन है ये सही आंसर है, ठीक है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर कह रहा है कि छह लोग ग्रुप फोटोग्राफ के लिए कैमरे के सामने पोज दे रहे हैं। पी ठीक एन और एस के बीच में है, जबकि क्यू एन के बाईं ओर परोस में है, ठीक है। आगे कह रहा है कि ओ दाएं छोर पर है जबकि उसके बाईं ओर पड़ोस में आर है, तो एस के दाईं ओर पड़ोस में कौन सा है, ठीक है। देखो सबसे पहले इसमें कहीं से भी आपको शुरू कर लो जो आपको परफेक्ट पोजीशन लगे। जैसे मान लो यहीं से हम शुरू से ही शुरू कर लेते हैं कि P कहां पर है, N और S के बीच में है, तो हमने यहां N बना दिया और यहां S बना दिया और बीच में किसको रख दिया दोस्त, P को। लेकिन ये चीज उल्टा भी हो सकता है कि S लेफ्ट हो और N राइट हो और बीच में P हो, तो दोनों पॉसिबिलिटी जो भी है वो हमने लिख दिया, ठीक है। अब आगे कह रहा है कि देखो Q N के बाईं ओर है, तो Q जो है वो N के बाईं ओर, N का बायां इधर है तो इधर Q आ गया। इसमें देखो N के बाएं पर तो P है, तो ये वाला अब गलत हो गया कि ये नहीं हो सकता। आगे देखो ये कह रहा है कि O जो है O वो दाएं छोर पर है, यानी कि राइट साइड में सबसे लास्ट में O आएगा, ये बाद में लिखेंगे अभी, जबकि उसके बाईं ओर पड़ोस में R है। अच्छा अच्छा एक बात बताओ, अब ये कह रहा है कि O दाएं साइड पर है, सबसे लास्ट में है, ठीक है। एक मिनट, ये तो रुकना जरा, O सबसे लास्ट में है, यहां पर हमने रख, यार O लिखना है ना, यहां पर हमने O लिख दिया, ठीक है। छह लोग थे तो अभी आप देख रहे हैं कि चार और एक पांच लोग हैं, अभी छठा आदमी का जगह पता नहीं है, तो छठा आदमी अभी यहां पर भी आ सकता है और इधर भी आ सकता है कहीं पर। लेकिन इसमें एक बात दे दिया है कि ओ दाएं छोर पर तो है लेकिन उसके बाएं ओर आर है, तो ओ के बाएं साइड में ही आर है, तो ओ के बाएं साइड में यहीं पर हम आर रखेंगे, ठीक है, यहां पर हम नहीं रखेंगे, ठीक है। तो ये अपना पूरा पोजीशन बन के रेडी है। ये वाला इसमें पूछ रहा है दोस्तों आपसे कि एस के दाईं ओर कौन है, तो एस के दायां कौन सा है, एस के दायां आर है, ठीक है, तो आर अपना आंसर होगा ये। अगला सवाल देख लो। अगले सवाल में आपको ये कह रहा है किसी निश्चित कूट भाषा में पिटीशन को ऐसे कोड किया गया है, फिर जर्मिनेट को ऐसे कोड किया गया है, तो वैसे ही कॉम्प्लेक्स को क्या कोड किया जाएगा, ये आपसे पूछ गया, पूछा गया है। तो देखिए कोड नंबर के फॉर्म में है ना, तो हम नंबर के फॉर्म में ही लिखते हैं। देखो सबसे पहले पिटीशन, इसमें पहले पी आता है, पी कितने पर आता है बताओ, सोलह पर, तो हमने सोलह लिख लिया। ई कितने पर आता है, पांच पर। आगे टी कितने पर आता है, तो आप बोलेंगे बीस पर आता है। फिर आई आ गया, आई कितने पर आता है, नौ पर। फिर से टी आ गया तो वो बीस पर आता है, फिर से आई आ गया तो फिर से हम नौ लिखेंगे। ओ आता है पंद्रह पर और एन आता है चौदह पर। मैंने सबका नंबर लिख दिया, लेकिन अब देखो इसने जो नंबर लिखा है वो कुछ अलग है। पहला नंबर इसने सात लिखा है, तो देखो हम पहले को सात कैसे बना सकते हैं, इसके अंकों का जोड़ एक और छह को जोड़ेंगे तो सात बन जाएगा, तो ये सात हो गया। अब दूसरा वाला तो एक अकेला अंक है तो इसको पांच ही लिखना पड़ेगा, उसमें भी पांच है। इसमें देखो दो और जीरो को जोड़ लो तो दो बन गया, ये तो अकेला है तो नौ बनेगा, इसमें भी दो को जीरो जोड़ से जोड़ लो दो बनेगा, ये अकेला है तो नौ। इसमें एक और पांच को जोड़ लो तो छह बनेगा और इसमें एक और चार को जोड़ लो तो पांच बनेगा। यही कोड बनाया है। तो ऐसे ही हम कॉम्प्लेक्स का बनाएंगे, लेकिन क्या कॉम्प्लेक्स का पूरा बनाए, टाइम गंवाए, बिल्कुल नहीं। ऑप्शन देखो, पहले ऑप्शन में जैसे आप देखो कि शुरू का दो दो, इसमें शुरू में 46 है, इसमें 35 है, इसमें 36 है, इसमें 45, हर एक का शुरू का दो अलग अलग है, तो हम शुरू के दो पर ही काम करेंगे। देखो इसमें पहले सी है, सी का मतलब पहले तीन आएगा, अगला बार में ओ है, ओ 15 पर होता है तो 15 को क्या लिखेंगे, 5 और 1 6, यानी कि शुरू में 3 और 6 आएगा, किसमें है, तीसरे ऑप्शन में, तो तीसरा सही हो। ये देखिए चाहे पेपर कोई सा भी हो, लेकिन रीजनिंग का ये सवाल ऐसा जरूर आता है। इसमें आपको बताना है कि इनके जगह पर क्या रखा जाए, कौन सा ऑप्शन उठा के उसके जो चिन्ह है वो यहां पे फिट किया जाए कि ये बैलेंस हो जाए, संतुलित हो जाए समीकरण। तो ऐसे में हमें क्या करना होता है, देखिए सबसे पहले मैं जो तरीका आजमाता हूं, मैं ये ढूंढता हूं उसमें कि देखो डिवाइड वाला कहां पर है, यहां पर, यानी कि जैसे क्या 46 को 72 डिवाइड कर पाएगा, नहीं कर पाएगा ना, 72 को 18 डिवाइड कर पाएगा, बिल्कुल कर देगा, 27 18 को डिवाइड करेगा, नहीं करेगा, और ना ही 135 27 को डिवाइड करेगा। तो 18 72 को डिवाइड करेगा, तो हम दूसरा वाला चिन्ह डिवाइड को रखेंगे, पहले उसी ऑप्शन को हम चेक करते हैं। तो ऑप्शन में देखो दूसरा वाला चिन्ह डिवाइड का किसमें है, तो आप बोले कि दूसरे ऑप्शन में है और तीसरे ऑप्शन में है, इन दोनों में तो नहीं है। अब देखो पहले और चौथे में नहीं है तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि वो गलत हो गया है, अब उसको चेक करना मुश्किल है, ठीक है, इसीलिए मैं पहले दूसरे और तीसरे को ही चेक करूंगा। अगर इसमें से कोई सही नहीं मिला तब हम पहले और चौथे की बात करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं दूसरे वाले को चेक करता हूं कि क्या इसको बना के उन्नीस आ जाएगा। देखो पहले छियालीस है, मैंने लिख दिया फोर्टी सिक्स। अब दूसरे ऑप्शन में पहले गुना रखना है तो मैंने मल्टीप्लाई का साइन लगा दिया, फिर 72 है तो 72 लिख दिया, फिर डिवाइड का साइन है, फिर 18 है, फिर तीसरे में माइनस है, फिर उसमें क्या दिया गया है 27, और चौथा चिन्ह क्या है भाई इसमें प्लस है, और लास्ट में 135। इसको हल करके हमें कितना लाना है, 19 आएगा कि नहीं ये बताना है। तो देखो 18 से मैं इसको पहले डिवाइड कर दूं, 18 चौके बहत्तर, तो ये आ गया 46 गुना में 4, तो ये 6 चौके 24 और 4 चौके का 16 और 2 18, एक सौ चौरासी बन गया। और माइनस इसमें से इसको घटा दो तो आप बोलोगे कि दोस्तों ये घटाने के बाद तो प्लस बन जाएगा क्योंकि ये ज्यादा है, और एक सौ चौरासी में कुछ भी जोड़ेंगे तो 19 कैसे आ पाएगा, नहीं आएगा, यानी कि ये गलत है। अब तीसरे ऑप्शन को चेक करो, इस वाले को, पहले 46 था तो मैंने लिख दिया 46, फिर क्या लिखना है इसमें प्लस लिखना है तो मैंने प्लस लगा दिया, फिर 72 लिखना है 72 लिख दिया, फिर देखो ऑप्शन में दूसरा चिन्ह क्या है, दूसरा चिन्ह अपना डिवाइड है तो डिवाइड लगा दिया, फिर 18 है क्वेश्चन में, 18 के बाद 27 है लेकिन बीच में चिन्ह लगाना है तो बीच में गुना का चिन्ह लगेगा यहां से, और 27 और फिर एक माइनस बच गया और लास्ट में कितना है 135। इसको बना के चेक करो 19 आएगा। यहां पर डिवाइड कर लो पहले तो ये 46, ठीक है, ये 46 हो गया, और प्लस इसको डिवाइड करेंगे तो 18 चौके बहत्तर और गुना का ये क्या बन गया 27 और माइनस एक सौ पैंतीस। तो पहले गुना करेंगे, सीधी सी बात है, तो सात चौके अट्ठाईस और दो चौके आठ और दो दस, ये एक सौ आठ बन गया, और इसमें छियालीस जोड़ना भी है, प्लस का छियालीस और माइनस का एक सौ पैंतीस। इसमें छियालीस जोड़ेंगे तो ये आठ छः चौदह का चार, ये एक्चुअली में कितना बनेगा अपने पास एक सौ चौवालीस बनेगा, एक सौ चौवालीस नहीं चौवन बनेगा।
और ये कितना था, माइनस का 135, घटा के देखो 14 में से 5 जाएगा 9 और 4 में से 3 जाएगा 1, 19 आ जा रहा है। इसका मतलब तीसरा वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। लेकिन कोशिश करो कि ऐसे सवाल को भी लास्ट में ही बनाओ क्योंकि ये जनरली टाइम लेता है। ये सवाल देख लो, इसमें ये कह रहा है कि ये जो खाली जगह है यहाँ पर क्या आएगा, कौन सा चित्र रख सकते हैं। तो देखो ये कोने वाला है ना, कॉर्नर वाला, यहाँ पे देखो कॉर्नर वाले में ऐसे ऐसे सीधी लाइनें हैं, इस कॉर्नर में ऐसे ऐसे सीधी लाइनें हैं, तो इस कॉर्नर में ऐसे ऐसे सीधी लाइनें होनी चाहिए और इस कॉर्नर में ऐसे ऐसे तो हैं ही। तो इस तरह से लाइन किसमें खींचा गया है, इसमें तो सीधा है, इसमें खींचा गया, इसमें तो इस तरह का खींचा गया है, ये भी गलत है। तो दूसरा सही आंसर है अपना। अगला सवाल देखिए सिलोजिज्म का आ गया। ये कह रहा है कि सभी कप प्लेट हैं, सभी कप प्लेट हैं, तो ये मैंने बना दिया कि देखो ये कप है और सारे कप प्लेट हैं, तो इसको चारों तरफ मैंने बना दिया कि ये प्लेट है, ठीक है। अब ये कह रहा है कुछ प्लेट तस्तरी हैं। अब देखो कुछ प्लेट तस्तरी को आप कैसे बना सकते हैं, कुछ प्लेट को तस्तरी बनाना है तो आप यहां से भी कह सकते हैं कि ये कुछ प्लेट तस्तरी हो गया, लेकिन आप चाहें तो इसको इस कप में मिलाकर भी बना सकते हैं कि ये तस्तरी है भाई और हम कप में मिलाकर बनाना चाहते हैं, तो ये दोनों तरीका से आप बना सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रहा है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हम तस्तरी को कहां बनाएं, केवल प्लेट में बनाएं या कप में मिलाकर बनाएं। तो आप दोनों तरीके का बना लो, लेकिन ध्यान रखना सही वही होगा जो दोनों तरीके में सही, यानी कि दो तरह का आपने चित्र बना दिया ना, एक ये पहला फॉर्मेट बना दिया, ये दूसरा फॉर्मेट बना दिया, तो कोई भी स्टेटमेंट सॉरी कंक्लूजन को तभी हम सही मानेंगे जब वो यहां भी सही हो और यहां भी सही हो। तो आप एक नंबर वाले को देखो, एक नंबर में कह रहा है कि सभी प्लेट कप हैं, क्या सारे प्लेट प्लेट कप में आ रहे हैं बताओ? प्लेट का ये वाला गोला है, ये गोला जो है बाहर वाला ये प्लेट का है, तो आप बताओ कि क्या पूरा प्लेट कप में आ रहा है? तो आप बोले कि नहीं, कप तो अंदर तक ही है, तो पहला वाला तो गलत हो गया। अब पहला वाला गलत है तो इसको हटा दो। दूसरे वाले में देखो, दूसरे वाले में क्या कह रहा है आपको कि कुछ कप तस्तरी हैं। आप बताओ कुछ कप तस्तरी हैं, तो आप बोले कि देखो यहां पर मैंने ये जो चित्र बनाया था यहां पर तो तस्तरी का कुछ भाग कप में जा रहा है, यानी कि यहां पर ये सही है इस वाले में, लेकिन यहां पर जो मैंने पहला वाला फॉर्मेट बनाया था इसमें कप का कोई सा भी भाग यहां पर तस्तरी में नहीं आ रहा है, यानी कि यहां पर ये गलत हो गया। तो मैंने बोला था कि सही तभी मानेंगे जब दोनों में सही हो। अब देखो पहले यहां पर ये सही हो रहा है लेकिन यहां पर गलत हो गया है, कहीं भी गलत हो गया तो उसको गलत मानना है, यानी कि दोनों आपका कंक्लूजन गलत है, तो दोनों गलत गलत किसमें आएगा, पहले वाले में नहीं, ये इसमें पहला वाला आएगा, ना तो पहला और ना ही दूसरा, ये सही है। हिंदी में पहला वाला सही है और इंग्लिश में दूसरा वाला सही है, neither conclusion one nor two follows. अगला नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, देखो कैसे फॉलो कर रहा है। अच्छा देखो आप यहां से यहां अगर चेक करना चाहो तो कितना कम हो रहा है, तो आप बोलेंगे दोस्तों कि 128 से 16 हो गया तो 8 कम हुआ, फिर यहां से ये 26 बन गया यानी कि 10 कम हुआ, फिर कितना कम हुआ, देखो 26 से 18 बन गया, फिर से 8 कम हुआ और फिर से बढ़ा कितना, तो आप बोले कि यहां से अब 10 तो नहीं बढ़ा है, यहां से बढ़ा है कितना, छः ही बढ़ा है, तो ये तो सेट नहीं हो रहा है। तो आप डबल डबल अल्टरनेट चेक कर सकते हैं। देखो ये 128 है, फिर 116 है, फिर 126 है और फिर 111, 118 था और 124, और यहाँ पर हमें पता नहीं। अल्टरनेट का मतलब हम इसका इससे रिलेशन देखेंगे, इसका इससे, और इसका रिलेशन इससे, और इसका रिलेशन इससे। ऐसे चेक करो आप, तो आप बोले कि 28 को 26 लिख दिया, दो कम कर दिया, 26 को अच्छा देखो इसको देखने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि ये तो तीसरे पर जाएगा ना, हमें यहाँ पता करना है। तो इसको देखते हैं, 16 को 18 लिख दिया, दो दो बढ़ा दिया, तो 18 को हम क्या लिखेंगे, दो बढ़ा देंगे वापिस से, तो ये 120 बनेगा। 120 तो है अपने पास ऑप्शन में, ये सही होगा तीसरा ऑप्शन। देखिए अगले में कह रहा है कि एक, एक पेपर को पहले फोल्ड किया गया है और कट किया गया है, कैसे, जैसे चित्र में दिखाया गया, और जब उसको हम ओपन करेंगे, अनफोल्ड करेंगे तो वो कैसा दिखेगा। देखो सबसे पहले ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया, ठीक है, एक बार, और फिर इस साइड से फोल्ड किया। तो देखो सबसे पहले जब इसको हम खोलेंगे तो ये कैसे खुलेगा, जरा ध्यान दीजिए। ये पहले खुलेगा तो इधर आएगा, ठीक है, यानी कि ये इस साइड आएगा तो कैसा चित्र बनेगा, जरा ध्यान से समझना। आप चित्र बनाकर तो इसमें दिखाना, मैं कोशिश करता हूं चित्र बनाने का। ये ऐसा दिया है ना, ऐसा दिया है, ठीक है। तो पहली बार में हम इसको अनफोल्ड करेंगे तो ये इधर आएगा, और इधर आएगा तो कैसा बनेगा, देखो ये तो पूरा भर जाएगा आपका, बात समझ रहे हो। जब ये अनफोल्ड करेंगे इधर आएगा तो ये वाला गोला तो पूरा भर जाएगा, यानी कि यहां पर गोल आएगा आपका, तो ये तो गलत हो गया अपना पहला वाला। इन तीनों में गोल है, देखो ये दूसरा भी गलत है। क्यों गलत है, क्योंकि यहां तो हमने काट दिया है ना, तो ये पूरा भरा हुआ कैसे हो सकता है, यहाँ कटा हुआ जैसे इसमें है वैसे कटा हुआ रहना चाहिए, तो ये भी गलत है, यानी कि हमारा तीसरा या चौथा ऑप्शन में से कोई एक सही है। लेकिन आप एक बात समझो कि हमने ऊपर से नीचे की तरफ भी मोड़ा है, तो इसको निश्चित तरफ से निश्चित रूप से बाद में जब खोलेंगे तो ये एक बार ऊपर की तरफ भी खुलेगा। तो जब ऊपर की तरफ खुलेगा तो ये जो हाफ कटा हुआ है ये ऊपर भी यहां पर बनेगा एक बार, तो इसमें तो एक ही बार दिया है, ये गलत हो गया ना, इसमें पूरे पेपर में एक ही बार कटा है, इसमें दो बार कटा है। हमको पता है कि ये बीच से एक बार ऐसे मोड़ा गया था, बात समझ में आ रहा है। तो ये जैसा भी है देखो एक बार और ऐसे कटा है, ये इस तरीके से है, इसको खोला तो इधर बन गया और फिर जब खोला तो ये ऐसे बनेगा। देखो लेकिन इतना खोलने का और चित्र बनाने का कोई फायदा नहीं है, आप ऑप्शन के थ्रू एक ही बार दिमाग चलाइए। जैसे मैंने बोला कि देखो सबसे पहले कि जब इसको खोलेंगे पहली बार में इधर से इधर करेंगे तो ये ऐसा ही इधर भी प्रेजेंट हो जाएगा, तो ये पूरा गोल बन जाएगा, पूरा राउंड हो जाएगा। इसमें पूरा सर्कल नहीं बना है, इसमें बना है, इस तीनों में बना है। लेकिन हमने बोला था कि ये जो बाहर वाला है ये तो ऐसा ही रहेगा ना, ये ऐसा ही रहेगा अर्धचंद्राकार, ये पूरा तो ऐसे भर नहीं जाएगा। इसमें भर दिया है, इसको देख रहे हो, ये पूरा कवर कर दिया है, ये गलत हो गया। अब इसमें इसका एक ही हिस्सा है ऐसा, लेकिन हमें पता है कि ये ऊपर की तरफ भी एक बार खुलना है, क्योंकि पहले कंडीशन में हमने ऊपर से नीचे मोड़ा है। तो जब ऊपर की तरफ खोलेंगे तो ये जो यहाँ पर अर्धचंद्राकार है ये ऊपर एक बार खुल के चला जाएगा। देखो जैसे यहाँ पर इसमें जैसे ये वाला हिस्सा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ये वाला खुल के ऊपर यहाँ पर आ गया है, जब नीचे से ऊपर की तरफ खोला गया है, तो यही मैं बात बोल रहा था, इसमें एक ही जगह कटा है तो ये गलत हो गया ना। अब ये आ गया आज का अंतिम सवाल। इसमें देखिए आपको बोल रहा है पेंसिल, शार्पनर और लेड में रिलेशन दर्शाइए वेन डायग्राम के थ्रू। देखो पेंसिल और लेड तो एक ही बात हो गया ना, ये पेंसिल हो गया और पेंसिल में जो नोक होती है उसको हम लेड बोलते हैं पेंसिल के लिए, ठीक है। तो ये आपका लेड हो गया और ये पूरी पेंसिल है, तो ये एक दूसरे से लगभग रिलेटेड है, लेकिन शॉर्पनर का दूर दूर तक इनसे संबंध नहीं है, तो शॉर्पनर तो बिल्कुल अलग होगा। सबसे पहला बात देखो, सबकी बात हटा दो, जो शॉर्पनर है वो अलग है बिल्कुल, तो एक गोला तो सबसे अलग चाहिए, इसमें एक गोला अलग नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें एक गोला अलग है, तो यही आंसर होगा बस। बात समझ रहे हो कि नहीं? शॉर्पनर का काम ही अलग है, ठीक है, इसीलिए शॉर्पनर वाला बिल्कुल अलग होगा। तो शॉर्पनर वाला बिल्कुल अलग किसमें है, इसमें है। आप चाहें तो यहां पर देख सकते हैं कि पेंसिल और लेड में रिलेशन है, ठीक है। जितना भी लेड होता है वो पेंसिल के अलग ही अंदर ही होता है, तो हम ये लेड को अंदर बना देंगे, पेंसिल को इसके बाहर बना देंगे और शॉर्पनर को अलग रख देंगे, ठीक है। तो पहला ऑप्शन सही है। ये अंतिम क्वेश्चन था, आई थिंक मेरे हिसाब से शायद 25 क्वेश्चन पूरे हो गए, अब क्वेश्चन नहीं बचना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा आप जरूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मैथ की वीडियो आएगी कौन से शिफ्ट की, 12 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट, ठीक है। ये सबसे हार्ड शिफ्ट था, जैसा कि यूट्यूब पर आपने देखा होगा, तो एमटीएस का सबसे हार्ड शिफ्ट ये था। तो अगला मैथ का जो सोल्यूशन आएगा वो इसी शिफ्ट का आएगा, ठीक है। Thank you for watching the video. Channel पे नए हो तो शेयर जरूर करना आप, और सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो लाइक और कमेंट जरूर करना।